आरजेडी के लोग कुछ कर रहे हैं, जदयू के लोग कुछ कर रहे हैं। हम इस वक्त ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं। 2022 में जो पुल है वो भागलपुर की साइड गिरा था, तब आईआईटी रुड़की की टीम ने इसकी जांच की थी और कहा था कि तेज आंधी तूफान के कारण पुल गिरा। लेकिन स्थानीय लोग से हम बात किए तो उन लोगों का कहना है कि उस समय कोई आंधी तूफान नहीं आया था। साल भर के अंदर दूसरा हिस्सा जो है वो खगड़िया साइड पर गिरा। देखिए हम ग्राउंड जीरो से आपको यहाँ पे तस्वीरें भी दिखा रहे हैं। यहाँ पे एक गार्ड के भी लापता होने की बात सामने आ रही है, ग्रामीण ऐसा कह रहे हैं, लेकिन कोई आधिकारिक पुष्टि इस बात की अब तक नहीं हुई है। कल रविवार था, कल निर्माण कार्य नहीं चल रहा था, इसलिए कोई मजदूर की मौत नहीं हुई। अगर कल मजदूर यहाँ पे रहते तो कई मजदूरों की भी जो है मौत हो सकती थी। हम कैमरा पर्सन शैलेश को कहेंगे एक बार आपको तस्वीरें दिखाएं। देखिए हमारे ठीक पीछे में वो चार पिलर हैं जो देखते ही देखते नदी में समा गए हैं। 250 मीटर हिस्सा जो है वो नदी में गिरा है। पिछली बार 100 मीटर हिस्सा जो है वो नदी में गिरा था। 1700 करोड़ की लागत से ये पुल बन रहा है। एक बड़ा सवाल ये भी है कि जब पिछली बार पुल गिरा तो जो कंपनी बना रही थी उसको बैन करना चाहिए था, लेकिन वही कंपनी आगे भी काम जारी रखे और उसी का नतीजा है कि दूसरी बार भी जो है ये पुल जो है धाराशायी हो गया। इस साल अक्टूबर में इस पुल को कंप्लीट होना था, 80 परसेंट काम पूरा हो गया था, लेकिन उसके पहले ही ये घटना हुई है। शायद हिंदुस्तान में ये ऐसा पहला पुल है जो उद्घाटन से पहले ही जो है दो बार गिर चुका है। नीतीश सरकार लगातार सवालों के घेरे में है। अब जांच का जांच रिपोर्ट का हमें भी इंतजार है। इस वक्त हम खगड़िया में अगुवानी घाट पर हैं। देखिए यहाँ पे अगुवानी सुल्तानगंज गंगा ब्रिज जो है एक साल के अंदर दूसरी बार गिरा है। 250 मीटर हिस्सा इसका नदी में गिर गया है। चार पिलर नदी में समा गए हैं। कहा जा रहा है कि किसी मजदूर की इसमें मौत नहीं हुई कल, क्योंकि उस समय निर्माण कार्य नहीं चल रहा था। लेकिन हम आपको पहले तस्वीरें दिखा रहे हैं। 1700 करोड़ की लागत से ये पुल बन रहा था। 2015 में ही इसके में इसका निर्माण कार्य जो है वो चालू हुआ था। 2023 के अक्टूबर में काम को कंप्लीट होना था, लेकिन उससे पहले ही दूसरी बार जो पुल है वो धाराशायी हो गया है। आ, ये जो कंपनी बना रही है उस पर भी अब सवाल उठ रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए अगवानी घाट पर ही यहाँ पे नदी किनारे कुछ लोग बैठे हुए हैं, आ, बहुत मायूस दिख रहे हैं। हम बात करेंगे, क्या नाम है आपका?
उषा कुमारी।
अच्छा उषा जी, आपके हाथ में फोटो है, ये कौन है?
ये मेरा चचेरा भाई है, विभास कुमार यादव।
अच्छा, इनका क्या नाम है? विभास कुमार। तो आप लोग यहाँ नदी किनारे क्यों बैठी हुई हैं?
क्यों बैठे हैं कि मेरा ये चचेरा भाई जो है इसमें मतलब पुल में छः बजे शाम से छः बजे सुबह गार्डिंग का काम कर ड्यूटी करता था। तो कल हम पाँच बजे इससे बात किए थे कि तुम घर पे हो, हम सोचे कि अभी पाँचे बज रहे हैं, घरे पे होगा, उनके पत्नी से हम थोड़ा सा बात करेंगे कोई ज़रूरी काम से। तो बोला कि हम आ गए हैं यहाँ पुल पे ड्यूटी में, तुम दूसरा नंबर जो है उसके पास उससे बात कर लो। तो हम उसके दूसरा नंबर से बात कर लिए। जैसे ही छः बज के बारह मिनट हुआ कि कि पूरा धमाका से मतलब आवाज़ से हुआ, हम लोग घर से बाहर निकले कि कहीं ट्रेन तो पलटी नहीं हो गया। तो बाहर सब लोग बोलने लगा पुल गिर गया, पुल गया। हम बोले कि आप मेरा भाई अभी चचेरा भाई दस नंबर पाया पे ड्यूटी कर रहा था, वो भी शायद चला गया।
मतलब यहाँ पे ये गार्ड का काम करते थे, नाइट ड्यूटी करते थे और लापता है घटना के बाद से।
हाँ हाँ। हाँ गाड़ी लगा हुआ है आँख के सामने। मेरा चचेरा भाई, दो भाई इसमें ड्यूटी करता था। बड़ा वाला भाई संजोग से वो मतलब जो है ना, इधर से वहाँ खड़ा हो गया, अपना ड्यूटी पूरा कर।
लेकिन कहा तो ये जा रहा है कि कोई मजदूर लापता नहीं है, ना कोई गार्ड लापता, मतलब झूठ बोला जा रहा है प्रशासन के तरफ से।
झूठ एकदम भ्रष्टाचार हो रहा है, झूठ बोल रहा है कि हमको मुआवजा देना पड़ेगा, उससे तो बच जाएँगे।
अच्छा, यही हो, आप देखिए ये कह रही हैं कि ये इनके भाई हैं, सो यहाँ पे नाइट ड्यूटी करते थे, सो हादसे के बाद से ये लापता हैं, नाइट गार्ड थे ये लोग। ये लोग का कहना है कि फ़ोन बंद है और वो घटना के बाद से लापता है, हम लोग को कोई मदद नहीं कर रहा।
मोबाइल स्विच ऑफ।
पूरा परिवार जो है नदी किनारे यहाँ पर बैठा हुआ है। देखिए ये इनकी पत्नी है, पूरा दुखों का पहाड़ जो है परिवार पर यहाँ पे टूट पड़ा है, मातम पसरा हुआ है। इनके छोटे-छोटे बच्चे भी हैं यहाँ पे, तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ी हुई है उनकी वाइफ से, इसलिए हम उनकी बहन से बात करना चाहिए। बताइए तो क्या उनको कुछ खोजने का काम भी हुआ है कि नहीं?
कोई कोई कहाँ है, देखिए रहे सामने में सब चीज है, ये है।
अच्छा,
को, कोई है, कुछ है?
कोई मदद प्रशासन से नहीं मिल रही है
कोई पर कोई कोई मदद नहीं, कोई भी। आज इसी जगह पर विधायक मंत्री का बेटा रहता ना तो आज देखते कि धरती और आसमान में कैसे हेलीकॉप्टर और पानी में क्या क्या उड़ने लगा।
क्या? तो भ्रष्टाचार का पुल लग रहा है, दूसरी बार गिर गया।
एकदम एकदम भ्रष्टाचार है, एकदम सरकार मिली भगत है, विधायक सब सब मिली भगत होके ये पुल नहीं बना रहा है। गंगा का मिट्टी और बालू से तैयार कर रहा था दीवार।
अच्छा, कोई सूचना नहीं मिल पाई है कि आपका भाई आखिर कहाँ चला गया?
कोई सूचना नहीं, कोई सूचना नहीं है, बस मोबाइल स्विच ऑफ है। तो मेरा भाई जब हम फोन से बात किए है कि हम पुल पे है, एकदम खड़ा था आँख के सामने।
अच्छा, घटना के समय क्या वो पुल पे खड़ा था? अच्छा
मेरा बड़ा भाई, उसका बड़ा भाई वो ड्यूटी पूरा करके वहाँ खड़ा था, आँख के सामने भाई का मौत हो गया। वो आँख से देखे हैं, वो भी बेहोश हो गया। वो शायद अगर वो भी इधर रहता तो उसका भी मौत हो जाता।
अच्छा, कितने दिन से यहाँ पे काम कर रहे थे?
आज मतलब दो साल से उधर सूखा में काम कर रहा था, छः महीना सात महीना से पानी में काम कर रहा था। हम बोल रहे थे बराबर, तुम पानी में मत काम करो, पानी में मत काम करो, काम देता है तो सूखा में लो, नहीं तो चलो घर पे बैठ के दूसरा रोजगार करके खाओ। एक धूर की जमीन नहीं, रहने के लिए घर नहीं है, सरकारी जमीन में एक झोपड़ी लटका के अपना परिवार का गुजर बसर करते थे।
अच्छा, मजदूर उजदूर भी लापता है क्या कुछ है?
कोई मजदूर नहीं, बस मेरा सुनिए ना, एक बारह बजे कल दिन में एक बजे तक संडे मतलब रविवार के दिन काम होता था, और कल लेबर सारा लेबर को बारह बजे उतार दिया। इंजीनियर बोला कि पुल का छत क्रैक हो गया है, से सब उतरो उतरो, आज काम नहीं होगा। इसका तो रिपोर्ट मोबाइल का जमाना है, फैलाना चाहिए, या तो उधर एक ठो गार्ड देना चाहिए कि इधर नहीं जाना है, आ? और दस्तखत करवा लिया।
आप लोग को अब क्या उम्मीद है?
कहाँ है कुछ उम्मीद, कहाँ मिल रहा है, कहाँ मिल रहा है कुछ उम्मीद नहीं है। इसका नहीं मुआवजा देंगे तो कैसे गुजारा करेगी? बीस साल की लड़की है, चार चार दो लड़की का बोझ है, और दो लड़का इसका पहले लालन पालन कौन करने वाला है।
तो देखिए आपको हम फिर से कहेंगे कैमरा पर्सन शैलेश तस्वीरें दिखा दें, छोटे छोटे बच्चे हैं इनके, तो जो लापता हैं गार्ड, उनकी बहन कह रही है कि हम लोगों को मुआवजा चाहिए, क्योंकि इनका जीवन कैसे चलेगा, क्योंकि जो ड्यूटी करते थे इनके पापा, उसी से इनका जीवन चलता था। सो अब ये लापता हो गए हैं, हमें प्रशासन से भी कोई मदद नहीं मिला। तो बता दें, देखिए यहाँ पे एक साल के अंदर दूसरी बार ये पुल गिरा है। कहा यह जा रहा था कि कोई भी लापता नहीं है, कोई हादसा नहीं हुआ है, लेकिन एक चौकीदार लापता है, नाइट ड्यूटी उसकी थी, उसकी बहन हमारे साथ है, पूरा परिवार यहीं पर बैठा हुआ है। ये लोग कह रहे हैं कि हम लोगों को उसकी तलाश है, लेकिन प्रशासन से हम लोगों को कोई मदद नहीं मिल रहा है। यहाँ पर नदी किनारे ये लोग बैठे हुए हैं इस उम्मीद में कि कहीं वो मिल जाए। कैमरा पर्सन शैलेश के साथ शशांक कुमार, ABP news, खगड़िया।